नमस्कार एटो जेट टिशिश उशा कोरजानी में आप सबका स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपके साथ नव बहुत ही बढ़िया सी गेहों की आटे की कड़ी शेयर करने जा रहे हूं अब आप सोच रहे होंगे जो कड़ी होती है वो तो हमेशा बेसन से बनती है पर कई बार होता है कि बेसन की कड़ी खाकर बोर हो गए है या काफी बार तो ऐसा भी होता है कि कभी कभी अविलेबल नहीं होता है बेसन तो कुछ अलग खाना है कुछ मज़ेदार सा खाना है तो यह healthy, tasty और काफी जटपड से बनने वाली गिहों की आटे की कड़ी आप बना सकते हैं, यह राइस और बाजरी की रोटी के साथ बहुत ही बढ़िया लगती है, तो जरूर ट्राइ कीज़े, चली बनाते हैं, तो गिहों की आटे की कड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम गोल ब आदर ग्लास जितना पानी और इसे ढखकर पीस लेंगे, यह गोल आप अपने हाथों से बाउल में भी बना सेकते हैं, पर मिक्सर में क्या होता है कि कुई भी गुटलिया नहीं रहती है, यानि कि लंप्स नहीं रहते हैं, तो इस तरह से जरूर ट्राइ कीज़ेगा, अब क चमच लानमिश पाउडर और एक चौथाई चमच इसके अंदर हम डालेंगे हल्दी पाउडर, इसलिए आपको धीमियाश करने हैं, नहीं तो मसाले जल सकते हैं, अब मसाले जादा देर हमें नहीं पकाने तो रहनती, इसके अंदर हमें आधा कब जितना पानी डाल देना है पानी नहीं डालेंगे, मसाले जल सकते हैं और स्वाद बिगर सकता है, पानी डालने के बद अच्छे से मिला लें और ये जो दई आटे का हमने गोल बनाया था वो डाल दे, अच्छे से मिक्स कर लें और अब इसके अंदर हम डालेंगे पानी, तो यहाँ पर मैंने इसके अ उबाल भी आता जाएगा और यह गाड़ी होती जाएगी कड़ी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़िया से उबाल आ रहे हैं तो दो से तीन उबाला हैं तब तक इसे पका हैं बस पीच पीच में चलाते भी रहें यहाँ पर आप देख सकते हैं तकरीबन चार से पांच म दो हरी मर्ची देख सकते हैं दोनों को थोड़ा सा पकाना है दाकिए इसका कलर चेंज हो जाना तो इसके अंदर आपको डाल देना है आधी चोटी चमचलालमिश पाउडर तोरंती कैस को बंद कर लेना और यह तड़के को दे दीना है यह जो तड़का है इसे स्वाद और भी अब इसके साथ राइस भी बना लेते हैं तो आज मैं आपको एक तम सबसे चोटे चावल आप कैसे खिले-खिले बनाए आज इस वीडियो में आपको वही बताऊंगी तो देखिए मैंने एक चोटे चावल ले लिए है अब आप चाहे तो जो भी इस्तमाल करते हैं बड़े पानी से उसके बाद चावल आप पैन में बनाते हैं मेरी तरया कडाई में बस आपको गैस को आउन करके वह बर्दन रख देना है और इसके अंदर हम डालेंगे दो कप पानी एक कप चावल में आपको दो कप पानी डालना है पानी डालने के बाद इसके अंदर में डाल रह को यह ऐखनोता है मिक्स करें अब जो नहीं के चावल दů्हां डाला है पानी डाला है कि रषिस पनिनियों केका यहा फ्या आता ही शावल को किसम दुद हाध़ा यह अपो चावल को ढ न तो चार से पांच मिनिट आराम से लगेंगे पानी सूखने में यहाँ पर आप देख सकते हैं बीच पीशे में चलाती भी रह रही हूँ और बस यह कुछ इस तरह से हो जाए न आप देख सकते हैं चावलों के बीच में बस थोड़ा सा ही पानी रह गया है तो गैस की फ्ले अपी बड़ी श्यावल बनीजर जैसे मैं आपको चावल वैसे करेंगे जैसे जैसे मैं शुम्हादे खेंटे बाहूआ से अैसज़र काड़ में तेसटी ऋगत Ginger , भgraph सिंपल है है हstonesल्थे आप इससे राइस और ऊवरिया से पीशस्टी है नहीं जरुर ना सब तुला करी आपको ये कड़ी के रेसिपी कैसी लगिए अच्छी लगिए वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे अपने फ्रेंज और फामिली के साथ और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले आज के लिए पस इतना है थांक यू फॉर वाच्छिंग